गाई जैसे बहुत से बच्चे हैं जो ग्रेजुशन कर रहे हैं उनका प्लेश्मेंट नहीं हो पाता कई ऐसे बच्चे हैं जो गेट कर रहे हैं, कैट कर रहे हैं अच्छा रैंक नहीं आपाता इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ CEDEC का introduction, eligibility criteria, courses, exam pattern, top 10 institute, आपको CEDEC करना चाहिए की नहीं करना चाहिए और सबसे important packages का तो CEDEC है क्या, Center for Development of Advanced Computing, की institute है जो basically आपको PG Diploma को offer करता है, में लिए दो streams पे काम करता है CSIT और Electronics, through secret exam आप इसमें admission ले सकते हैं, और इसका main USP होता है guys, वो होता है इसका placement और इसका duration, जो ही course है वो होता है सिप 6-1 का, और इसका placement है किसी भी average engineering college के comparison में काफी जादा higher होता है अगर आप किसी अच्छे institute से CEDEC करते हैं, तो chances होते हैं कि 70% से 90% बच्चे तक हैं वहाँ पे select हो सकते हैं, through CEDEC एक और चीज़, ये साल में दो बार होता है, एक batch होता है इसका February से लेकर July तक का, और दूसरा batch होता है अगस से लेकर आपके January तक का Guys, अब बात करते हैं exam और exam pattern की, Guys, इसके लिए exam होता है CEDEC, जो साल में दो बार होता है, अगर आप February से जुलाई वाला पैर जोइन करना चाते हैं, तो आप और अगर आप अगस से January वाला पैर जोइन करना चाते हैं, तो exam exam जूनिया जुलाई की होता है So Guys, इसके इकजाम pattern है, इसके ऐने 3 section होता है, Section A, Section B, Section C, हर section में 50 question होता है और हर section एक खंटे का होता है, यान泉 3 खंटे exam होता है जिसके 150 questions होता है, और हर question की होता है, तो इसमें negative आपका भी रहता है marking, negative जो marking रहता है, one marks रहता है हर question के अगर आप कलती करते हैं, तो, अब guys, जो section A है, यह आपका होता है, इसमें आपका aptitude, reasoning और English, section B जो होता है, वो pure technical होता है, इसमें C, operating system, networking, fundamental of computers और आपका OPS होता है, section C जो होता है, guys, यह pure आपको बता है, digital होता है, इसमें digital electronics, आपका macro processor और computer architecture होता है, तो, guys, अगर आप CSIT से सिफ exam, CDAC करना चाहरे हैं, तो आपको सिफ section A, section B ही attempt करना, section C attempt नहीं करना है, लेकिन अगर आप interested है, CDAC electronics में करने में, तो फिर आपको section A, B, C देना कंपल सरी है, तो, guys, अब हम बात करते हैं, CDAC के course के बारे में, इसके course को भी तीन अलग category में बाटा गया है, category 1, category 2 और category 3, तो, guys, अगर आप सिफ section 1 attempt करते हैं, तो आप करेंगे PGDGI, कि अगर आप section 1 और 2 तो दोनों attempt करते हैं, तो कई सारे courses हैं, इसमें जो सबसे में रखेवरेट है, वो है PGDAC, और अगर आप section 1, 2, 3 तीनों attempt करते हैं, तो PGBLSI भी आप कर सकते हैं, तो, guys, यहाँ पे, जो PGDAC है, व उसमें PGDAC के जो बच्चे होते हैं, वो eligible होते हैं, जादा तर कंप्नियों में बैठने के लिए, तो, guys, अगर आप अना ये course जोईन करेंगे, तो मेरे हिसाबचे आपको PGDAC पर पहला preference हमेशा देना चाहिए, तो, guys, अब बात करते हैं, इसके top institute के बारे में, so, guys, यह मैंने 10 top institute का पूरा list डाला हुआ है, guys, इसमें जो मेंने 3 favorite हैं, वो है, एक आपका CDAC Act, जो कुने का है, एक है आपका Sunbeam कुने का, और एक Cappy Bangalore का, so, guys, यह तीनों institute बहुत अच्छे हैं, क्योंकि यहां का जो placement ratio है, यह बहुत जादा अच्छा है, अगर आपको preference चुनने का order आया, तो, यह तीनों college के बारे में, यह तीनों institute के बारे में, जरूर सोचना चाहिए, पहले, so, guys, अब बात करते हैं package की, कितना package आप accept कर सकते हैं CDEC करने के बाद, तो जो officially एक है, उसके according 1.8 से लेकर, 18 lakhs तक का package होता है, वो आपको CDEC करने पे मिल जाता है, जो average है, वो 3.2 से लेकर 4.5, यह average है, जो जादा ता लोगों को मिलता है, guys, जाना, यहाँ पर product-based company, service-based company, start-ups, सारे टाइप की company CDEC के campus में आती है, और guys, जाना, सारी जो अपने MNC सुनी होगी, लाइक आपने सुनागा, TCS, Cognizat, यह सारी जो company से CDEC के campus में ज़रूर visit करती है, So guys, अब last में हम देखते हैं कि आपको CDEC करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए और मेरे conclusion के, तो guys, अगर आपका हमीशा से aim रहा है कि आपको एक अच्छी company में placement चाहिए, अच्छे package के साथ, तो बिल्कुल आपको CDEC करना चाहिए, क्योंकि एक fast media में जिसके तुरू आपको अच्छा campus मिल सकता है CDEC के तुरू, Guys, मैंने देखा हैं, बहुत सारे लोग जब उनका engineering complete हो जाता है, तो बहार जाके कुछ courses करते हैं, जो एक skill development का course होता है, Guys, CDEC करने से नहीं सिर्फ आपको skill development होगा, बलकि आपको अच्छा-कासा placement भी मिलेगा, तो Guys, आपको CDEC बिल्कुल सोचना चाहिए करने का और आपको इसका exam भी दियना चाहिए और prepare भी करना चाहिए, एक और चीज, Guys, इस पूरी series में मैं आपको कई सारे ऐसे बच्चों से मिलाऊंगा, जो non CS IT branch की होते हुए भी CDEC पे अच्छे जगा प्लेस हैं और अच्छे package में प्लेस हैं, और साथी साथ आपको इस चैनल पे CDEC से related सारे questions भी मिल जाएंगे, बहुत जल्दी मैं upload करने वाला हूँ, तो guys आप खोशिश करेगा कि इस चैनल को subscribe करें और अपने दोस्तों के साथ share करें, Thank you!